दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो है दो केमिकल कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं। यदि आपके पास एक भी स्टॉक है इनमें से तो आप समझ जाइएगा कि आपका जो फ्यूचर है वो ब्राइट होने वाला है, क्योंकि ये जो दोनों ही कंपनी है ना गजब के रिटर्न तो दे ही रही है। आने वाले टाइम में गजब के रिटर्न देखने को और भी ज़्यादा मिलेंगे, क्योंकि कंपनी में जो है दोनों में खास क्वालिटी है, ठीक है। तो पीछे का जो रिकॉर्ड रहा है ना, एक कंपनी में ऐसी ये कंपनी है कि इसमें कितनी भी गिरावट हुई है मार्केट में, चाहे कोविड के टाइम में ले लीजिए, चाहे यहाँ अभी की बात करें तो अभी मार्केट में काफ़ी गिरावट आई थी, लेकिन इस शेयर में एक थोड़ी सी भी गिरावट देखने को नहीं मिली है। तो ये दोनों शेयर इतने स्ट्रॉन्ग शेयर है कि आने वाले टाइम में यदि आपके पास दोनों में से एक भी है तो आप समझ लीजिएगा कि पैसे गजब के बनने वाले हैं आपके पोर्टफोलियो में, ठीक है। तो मैं लेकर के चलता हूँ कौन सी कंपनी है दोस्तों उनके पास, तो बता दूँ मैं आपको, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा। और चलते हैं दोस्तों शेयर की तरफ। तो पहला जो शेयर है दोस्तों वो है फाइन ऑर्गेनिक्स इंडस्ट्री लिमिटेड। इस कंपनी की अगर बात करें तो ये कंपनी आज के दिन एक परसेंट का प्रॉफिट दिया है। छः महीने की बात करें तो 46 परसेंट के रिटर्न यहाँ पे देखने को मिलेंगे छः महीने में। इसी के साथ बात करें एक साल में तो एक साल में सौ परसेंट के रिटर्न। देखिएगा यहाँ पे जो मार्केट में गिरावट हुई थी तो थोड़ी सी छोटी सी जो है यहाँ पे गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन ऑल टाइम हाई पे ये स्टॉक जा चुका है उसके बाद, ठीक है। इसी के साथ बात करें दोस्तों पाँच सालों की, तो मैं लेकर के चलता हूँ पाँच साल की तरफ। पाँच साल में इस कंपनी ने जो रिटर्न दिए हैं 2018 से लेकर के 22 तक के जो रिटर्न है छः सौ इकसठ परसेंट के रिटर्न, मतलब सालाना जो है सौ परसेंट से भी ज़्यादा के रिटर्न। कंपनी जो है हर साल डबल से भी ज़्यादा पैसे करती जा रही है। बात करें दोस्तों मैक्सिमम टाइम की, तो इसकी जो लिस्टिंग है ना हाल के सालों में हुई है 2018 में, तो इसकी जो मैक्सिमम रिटर्न जो है छः सौ इकसठ परसेंट के। तो इस कंपनी में आप देखिएगा, चाहे कोविड के टाइम ले लीजिए, ठीक है, यहाँ पे जो है एक भी टाइम जो है कोई भी गिरावट कोई खास देखने को नहीं मिलेगी और ऑल टाइम में आज के दिन जो है हाई पे ये स्टॉक चल रहा है, गजब की तेज़ी यहाँ पे देखने को मिल रही है। यहाँ पे कंपनी की अगर बात करें तो ये small cap mid cap type की कंपनी है और लॉन्ग टर्म के लिए काफ़ी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी है। यदि बात करें इसके फंडामेंटल की तो उससे पहले मैं बता दूं दोस्तों, दो कंपनियों की जो बात करेंगे हम, उसमें यदि हम लमसम इन्वेस्टमेंट करते हैं एक लाख रुपए, तो मैं आपको दिखा दिखाना चाहूँगा कि लॉन्ग टर्म में कितना पैसा हमारा बन सकता है। तो मैं डाल देता हूँ एक लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट मान के चलते हैं हम इन शेयर में करें, ठीक है, एक लाख रुपए डाल दिए। इसी के साथ मुझे लगता है ये जो कंपनी है ना पैंतीस परसेंट की कंपाउंडिंग आसानी के साथ जो है बना करके दे सकती है, ठीक है। तो देखें कि दस साल बाद कितना पैसा बनेगा एक लाख से पैंतीस परसेंट की कंपाउंडिंग के साथ। बात करें पैंतीस परसेंट की कंपाउंडिंग क्यों लिया मैंने, तो मैं बता दूं दूसरी जो बड़ी कंपनियां हैं उनमें कंपाउंडिंग जो है फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा की देखने को मिलेगी बड़ी कम केमिकल कंपनियों में। तो ये उन्हीं के अकॉर्डिंग मुझे लगता है इन कंपनियों में जो है पैंतीस परसेंट का जो कंपाउंडिंग है आसानी के साथ देखने को मिलेगा। तो दस सालों के तक अगर आप एक लाख रुपए लगा के रखते हो तो एक लाख से आप बीस लाख रुपए बना सकते हो इन दोनों कंपनियों से।
बात करें डायरेक्ट 20 साल की, तो 20 सालों के बाद आपकी जो इन्वेस्टमेंट है एक लाख रुपए की, वही इन्वेस्टमेंट आपको चार करोड़ रुपए बना करके देगी। लेकिन आपको क्या है, होल्ड करना पड़ेगा शेयर को, 20 सालों तक होल्ड करोगे और 35% का कंपाउंडिंग रहे इस कंपनी का दोनों का, तो गजब के पैसे यहाँ पे छपेंगे, चार करोड़ की आप आसपास की अमाउंट आपकी बनेगी। बात करें दोस्तों फंडामेंटल की, तो इन कंपनी की बात करूँ तो फाइन ऑर्गेनिक की फंडामेंटल देख लेते हैं कि कैसे हैं, ठीक है। तो इस कंपनी के जो मार्केट कैप है, मिड कैप टाइप की ये कंपनी है, अठारह हज़ार करोड़ के मार्केट कैप है, गजब के रिटर्न देखने को मिले हैं। मैं लेकर के चलता हूँ इसके पॉजिटिव पॉइंट्स की तरफ, ठीक है। तो पॉजिटिव यहाँ पे देखिएगा, पॉजिटिव पॉइंट, ये जो कंपनी है क्वार्टरली रिजल्ट दे रही है अच्छे और डेप्थ फ्री कंपनी है, मतलब कि कंपनी जो है एक रुपये का भी कर्ज नहीं है कंपनी के ऊपर। दूसरी बात करें प्रॉफिट ग्रोथ की, तो 27% की कंपाउंडिंग के साथ जो है इसके पैसे जो प्रॉफिट है वो ग्रो हो रहे हैं लास्ट पाँच साल से, ठीक है। तो यहाँ पे गजब के रिटर्न देखने को मिलेंगे। यदि बात करें दोस्तों नेट प्रॉफिट की ईयर ऑन ईयर बेसिस, तो वो दिखाने की कोशिश करता हूँ मैं। ये इतनी स्ट्रॉन्ग कंपनी है, यहाँ पे देखिएगा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे रिजल्ट में 2021 में यहाँ पे गिरावट देखने को मिली है नेट प्रॉफिट में, लेकिन इस कंपनी में क्वालिटी है, इसी वजह से इसमें बिल्कुल भी गिरावट देखने को नहीं मिली है, ठीक है। तो मुझे लगता है इसमें गजब के रिटर्न आप ले पाओगे। 2019 की बात करें तो 136 करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ, उसके बाद एक सौ पैंसठ करोड़, फिर 120 करोड़ का, फिर 260 करोड़ का। इसी के मुकाबले में देखिएगा सेल्स, तो सेल भी लगातार बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। कंपाउंडिंग की अगर बात करें दोस्तों, तो अभी लिस्टिंग हुई है इस कंपनी की, तो इसी वजह से तीन साल की जो कंपाउंडिंग है 63% की, एक साल की जो कंपाउंडिंग है 100% की। तो यहाँ पे 35% की कंपाउंडिंग के साथ अगर आप एक लाख रुपए लगाते हो बीस साल तक, तो चार करोड़ की अमाउंट जो आपकी बन जाएगी आसानी के साथ। कंपनी के पास रिजर्व्स कितने हैं, तो 944 करोड़ के आसपास की सेविंग्स है कंपनी के पास। कर्ज की बात करें तो लगभग 60 करोड़ का कर्ज भी है, और कर्ज जो है लगातार कम होता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है, ठीक है। कर्ज कम हो रहा है, इसके मुकाबले में सेविंग जो है बढ़ती ही जा रही है, तो सेविंग बढ़ रही है, इसका मतलब ये है फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, अच्छे खासे प्रॉफिट ये कंपनी कमा रही है। प्रमोटर की होल्डिंग यहाँ पे देखिएगा 75% की होल्डिंग जो है प्रमोटर के पास है, एफआईआई के पास 7% के आसपास की होल्डिंग, डीआई के पास 10% की होल्डिंग, पब्लिक के पास भी 6% की होल्डिंग है। तो ये काफ़ी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर है। जैसे कि मैंने चार्ट दिखाया इस कंपनी का, तो ये जो कंपनी ने एक बार भी इस कंपनी में गिरावट देखने को नहीं मिलेगी। ऑल टाइम में इसका चार्ट ओपन करोगे तो इतना खूबसूरत चार्ट है ना, गिरावट का तो नामो निशान नहीं है इस कंपनी के अंदर, ठीक है। तो मैं दिखा देता हूँ एक बार मैक्सिमम टाइम, तो यहाँ पे देखिएगा, तो इस कंपनी को लगभग 2018 के आसपास हुए, तो मतलब चार साल हो गए इस कंपनी को, और चार सालों में गिरावट कुछ खास देखने को नहीं मिली है। अगली कंपनी की अगर बात करें तो अगली कंपनी है दोस्तों दीपक नाइट्राइट। नाइट्राइट का जो बिजनेस है 75% इस इकलौती कंपनी के पास है।
और फिलहाल अच्छी खासी गिरावट में ये स्टॉक चल रहा है। तीन हज़ार से डायरेक्ट जो है दो हज़ार के आसपास ये स्टॉक चल रहा है और इसने जो है ग्यारह हज़ार परसेंट की रिटर्न भी बना करके दिए, मतलब पैसों को एक सौ दस गुना तक किया है दस, दस पन, दस सालों के आसपास, ठीक है। यदि बात करें कब की लिस्टिंग है तो इसकी 2010 के आसपास है, मतलब 12 सालों में 110 गुना तक पैसों को करना काफ़ी खूबसूरत बात है। उसके बाद इसके फंडामेंटल की अगर बात करें तो ये जो कंपनी है सेवेंटी परसेंट का जो बिजनेस है वो नाइट्राइट का बिजनेस इसी इकलौती कंपनी के पास है, जो कि इंडिया का टोटल सेवेंटी फाइव सेवेंटी परसेंट का जो बिजनेस है नाइट्राइट का, सोडियम नाइट्राइट का। इसी के बात करें मिड कैप का टाइप की ये कंपनी है, सत्ताईस हज़ार करोड़ की कंपनी है, ठीक है। तो गजब के रिटर्न यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं और मुझे लगता है आने वाले टाइम में इससे भी ज़्यादा रिटर्न यहाँ पे देखने को मिलेंगे। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो कंपाउंडिंग जो है प्रॉफिट ग्रोथ में 87% की है, काफ़ी तेज़ी के साथ इसके प्रॉफिट जो है ग्रो हो रहे हैं, ठीक है। बात करें दोस्तों ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो मैं लेकर के चलता हूँ इसके ऊपर ईयर ऑन ईयर बेसिस के नेट प्रॉफिट जो ग्रो हो रहे हैं वहाँ पे दिखाता हूँ मैं। 2019 में जो इसके नेट प्रॉफिट हुआ था ना एक सौ चौहत्तर करोड़ के, फिर 611 करोड़ के, फिर सात सौ छिहत्तर करोड़, फिर एक हज़ार सड़सठ करोड़ के। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही है, ठीक है, नेट प्रॉफिट में। इसी के साथ बात करें सेल्स ग्रोथ में तो यहाँ पे सत्रह सौ करोड़, फिर बयालीस सौ, फिर तिरालीस सौ, फिर अड़सठ सौ करोड़। एक मिनट, सेल्स की बात करें थोड़ा सा मैं 2019 की दिखाता हूँ तो सत्ताईस सौ करोड़ यहाँ पे नेट जो है सेल हुई है, ठीक है। तो गजब की तेज़ी यहाँ पे देखने को मिल रही है प्रॉफिट में भी और सेल्स में भी। तो इसका केमिकल अच्छी खासी तेज़ी के साथ बिक रहा है। बात करें दोस्तों कंपाउंडिंग की तो यहाँ पे 10 साल की जो कंपाउंडिंग है 61 परसेंट की है, 5 साल की 62 परसेंट की है, 3 साल की 94 परसेंट की। एक साल में जो इस कंपनी ने जो कोई रिटर्न नहीं दिया, नेगेटिव है क्योंकि मार्केट पूरा का पूरा ही डाउन पे चल रहा है, ठीक है। बात करें दोस्तों कंपनी के रिजर्व्स की तो 3300 करोड़ का सेविंग है इसके पास और ये जो सेविंग है ना लगातार बढ़ाती जा रही है कंपनी, मतलब ये नेट प्रॉफिट इसके अच्छे खासे कमा रही है कंपनी, इसी वजह से जो है इसकी सेविंग बढ़ती जा रही है। कर्ज की बात करें तो यहाँ पे कर्ज देखिएगा, कर्ज भी लगातार कम होता नजर आएगा। तो एक अच्छी पॉजिटिव ये न्यूज़ है कि इस कंपनी के जो है कर्ज कम हो रहे हैं और सेविंग बढ़ती जा रही है। प्रमोटर की होल्डिंग की अगर बात करें तो यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग भी बढ़ती जा रही है। यहाँ पे देखिएगा 45.72 परसेंट के आसपास की होल्डिंग है और इसका पिछला रिकॉर्ड देखें तो 45.69 परसेंट से इंक्रीज हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे गजब के रिटर्न देखने को मिलेंगे, ठीक है। यहाँ डायरेक्ट जंप है पॉइंट में, प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग जो है बढ़ा दी है। एफआई की बात, बात करें तो नौ परसेंट की होल्डिंग है। डीआई की बात करें दस परसेंट की, तो डीआई की बात करें तो यहाँ पे डीआई ने भी यहाँ पे होल्डिंग जो है बढ़ा दी है, ठीक है। तो गजब के रिटर्न देखने को मिल रहे हैं यहाँ पे और आने वाले टाइम में गजब के ही रिटर्न मिलेंगे। तो मुझे लगता है इन कंपनी की तरफ आपको ध्यान देना चाहिए, स्टडी करनी चाहिए, उसके बाद जो है इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोचिएगा। तो कैसा लगा वीडियो बताइएगा, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.